Namaskar friends, Online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं CSP के लिए सबसे बेस्ट printer यहाँ पे चूज करने वाले हैं सबसे कम प्राइस में। यहाँ पे printer चूज करते टाइम सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे कि जो है CSP की जरूरत क्या है, उसके हिसाब से जो है यहाँ पे हम printer चूज करेंगे। सेकेंड पार्ट में यहाँ पे हम देखने वाले हैं जितना हो सके कम प्राइस में जो वो printer को खरीदा जा सके। और यहाँ पे जो है थर्ड पार्ट में यहाँ पे ये देखने वाले हैं कि लॉन्ग लास्टिंग हो, वो हमारे CSP में ज़्यादा समय तक जो है टिकाऊ हो, चल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि CSP से रिलेटिव या बैंकिंग से रिलेटिव कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। CSP में printer का यूज दो कामों के लिए किया जाता है। फर्स्ट में जो है ट्रांजेक्शन स्लिप प्रिंट करने के लिए और कस्टमर को जो है स्लिप प्रोवाइड करने के लिए। सेकंड काम जो होता है कि अकाउंट ओपनिंग फॉर्म जो है हम प्रिंट करते हैं, उसके लिए उपयोग किया जाता है printer का। तो यहाँ पे जो सबसे मस्ट जो है, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, ये दो ही कामों के लिए जो है CSP printer की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे हमारे पास जो है अगर ब्लैक एंड व्हाइट भी printer है तो हमारा इजीली काम वर्क करेगा कि हमें जो है नीच जो है ज़रूरत जो है CSP की ब्लैक एंड व्हाइट printer का ही है। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं सबसे best printer black and white में। जो मैं printer यूज करता हूँ वो आता है एप्सन के तरफ से, मॉडल जो है एम एक सौ पाँच है और ये वाईफाई printer है। डायरेक्ट जो है कनेक्ट हो जाता है आपके लैपटॉप से, पीसी से, विदाउट वायर भी आप प्रिंट कर सकते हैं। सबसे इसकी अच्छी जो बात लगी यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट printer है और उसका जो है इंक टैंक साइज जो है काफ़ी लार्ज है, यानी कि एक बार में आप ज़्यादा इंक इसमें जो है भर पाएंगे। इस printer की सबसे खास बात जो लगी यहाँ पे जो है छोटे से छोटे पेज पे भी इजीली प्रिंट कर देता है। प्रिंट जो है यहाँ पे कोई भी फंसता नहीं है, यानी कि अगर आपका ए फोर साइज का पेपर है तो अगर उसको एट एट भागों में भी अगर आप डिवाइड करके छोटा पेज करके भी उसको अगर आप प्रिंट करेंगे तो इजीली इस printer से प्रिंट हो जाता है। तो यहाँ पे अगर इसकी प्राइस की बात करेंगे तो विदाउट जो वाईफाई अगर इस printer को आप परचेज करेंगे तो वो आपको अराउंड आपको टेन थाउजेंड टू एलेवन थाउजेंड के करीब मिल जाएगा। विथ वाईफाई वाला अगर printer आप परचेज करेंगे तो आपको जो है बारह से तेरह हज़ार के बीच में आपको पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि विथ वाईफाई वाला printer परचेज करें, क्योंकि अगर आप एक से ज़्यादा टर्मिनल यूज करते हैं, दो टर्मिनल, तीन टर्मिनल, तो आप एक ही printer पे आप जो है वाईफाई से कनेक्ट करके आप इजीली प्रिंट कर पाएंगे। तो यहाँ पे इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटेड या बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण।